मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों के लिए नमाज पढ़ने की इजाजत बोर्ड के कैलेंडर के हिसाब से नहीं है, ना ही मदरसे में पढ़ाने वाले शिक्षकों को ये इजाजत जनाब सलीम परवेज साहब ने दिया है। जिन मदरसों में नमाज पढ़ाना सिखाया जाएगा वही छात्रों को नमाज छोड़ने की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। ज़ोहर की नमाज का वक्त दिन में एक से दो के बीच होता है, मगर इस नए शेड्यूल में बारह बजकर पचास मिनट से दो बजकर दस मिनट तक के बीच लगातार पांचवी और छठी घंटी का वक्त है। इसी तरह असर के नमाज के वक्त को भी दरकिनार करते हुए लगातार पांच बजे तक क्लास की टाइमिंग रखी गई है। इस कैलेंडर में ज़ोहर और असर की नमाजों का कोई समय नहीं दिया गया है। अगर शिक्षक घंटी के दरमियान नमाज अदा करेंगे तो उन्हें हर हाल में क्लास छोड़ना पड़ेगा।
B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
मदरसा बोर्ड के अध्यक्ष सलीम परवेज ने एक ऐसा तुगलकी फरमान जारी करवाया है जिसके लिए उनकी चहुओर आलोचना हो रही है। एक तो उन पर पहले से ही आरोप है कि वे चेयरमैन की कुर्सी चकमेबाजी से हथियाए हुए हैं, जो मामला अभी न्यायालय में चल रहा है, और दूसरा एक और नया मामला सामने आ गया। आइए हम आपको बताते हैं कि यह मामला है क्या। दरअसल बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड पटना हर साल एक अपना एकेडमिक कैलेंडर जारी करवाता है, क्योंकि मदरसा बोर्ड एक खुद मुख्तार यानी ऑटोनोमस यानी स्वायत्त संस्था है जो पूरे बिहार में ग्रांड और नॉन ग्रांड शुदा मिलाकर लगभग चार हजार मदरसों को संचालित करता है, जिनमें लाखों बच्चे बच्चियां दीनी और दुनियावी इल्म से आशना होते हैं। एकेडमिक कैलेंडर में मदरसे में पठन पाठन का समय, टिफिन का समय, साप्ताहिक और अन्य अवकाश का विवरण, सेशन और परीक्षाओं के साथ साथ बहुत सी अन्य बातों का भी उल्लेख होता है। मगर इस बार 2024 का जो एकेडमिक कैलेंडर जारी हुआ उसने सबको चौंका दिया। इस एकेडमिक कैलेंडर में नमाज जैसी जरूरी और बुनियादी फर्ज की अदायगी के लिए कोई जगह नहीं दी गई है। ज़ोहर की नमाज का वक्त दिन में एक से दो के बीच होता है, मगर इस नए शेड्यूल में बारह बजकर पचास मिनट से दो बजकर दस मिनट तक के बीच लगातार पांचवी और छठी घंटी का वक्त है। इसी तरह असर के नमाज के वक्त को भी दरकिनार करते हुए लगातार पांच बजे तक क्लास की टाइमिंग रखी गई है। यानी मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों के लिए नमाज पढ़ने की इजाजत बोर्ड के कैलेंडर के हिसाब से नहीं है, ना ही मदरसे में पढ़ाने वाले शिक्षकों को ये इजाजत जनाब सलीम परवेज साहब ने दिया है। सर्दी और गर्मी में अलग अलग क्लास टाइमिंग का ख्याल नहीं रखकर पूरे साल के लिए सुबह नौ से शाम पांच बजे तक कर दिया गया है। पुराने शेड्यूल में सुबह नौ बजे से दिन के तीन बजे तक क्लास चलता था और मौसम गर्मा यानी शदीद गर्मी की सूरत में यानी एक अप्रैल से तीन जून तक पठन पाठन का वक्त सुबह सात बजे से बारह बजे तक होता था, जिसको आम भाषा में मॉर्निंग हो जाना कहते हैं कि स्कूल मॉर्निंग हो गया, कॉलेज मॉर्निंग हो गए। मगर नए शेड्यूल में जो सलीम परवेज ने फरमान जारी करवाया है उसमें सालों भर नौ से पांच तक पढ़ाई होगी। मॉर्निंग और डे जैसी बातों का कोई जिक्र नहीं है। ये सभी बदलाव किए जाने से पहले बोर्ड की बैठक नहीं बुलाई गई। मदरसा बोर्ड की बैठक कायदे से मदरसे का एकेडमिक कैलेंडर बदलने या किसी अन्य बदलाव के लिए बोर्ड की बैठक आहूत की जानी चाहिए थी, मगर सलीम परवेज साहब ने इसे गैर जरूरी समझते हुए बोर्ड के अन्य सदस्यों की मर्जी जाने बिना, खर काटा को समझे बिना मदरसा बोर्ड का नया कैलेंडर जारी करके ये फोटो खिंचवा लिया। एमएलसी खालिद अनवर जो मौजूदा मदरसा बोर्ड के मेंबर हैं, उन्होंने इतने बड़े बदलाव से पहले बोर्ड की मीटिंग बुलाकर इसे नहीं बताने और इस पर सबकी मर्जी नहीं लेने पर नाराजगी जताते हुए सलीम परवेज को ये चिट्ठी सुपुर्द की है। खालिद अनवर लिखते हैं कि मुझे हैरत हुई कि इस कैलेंडर की तरतीब में बोर्ड को भरोसे में क्यों नहीं लिया गया। बिहार स्टेट मदरसा बोर्ड की स्थापना का मकसद सिर्फ कागजी खानापूर्ति नहीं है, बल्कि बिहार के मुसलमानों के अजीम दीनी इदारों को उनकी रूह के मुताबिक सींचना है। आगे वो लिखते हैं कि मोहतरम चेयरमैन साहब, बिहार के दीनी मदरसे मुसलमानों के तालीम और तरबियत के कारखाने हैं, जिन्हें मुसलमानों ने जमीन दी, दौलत दी और अपने खून पसीने से इसको आबाद किया है। बदकिस्मती से साल 2024 का जो कैलेंडर बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड का आया है, वो मदरसा बोर्ड को मुकम्मल सरकारीकरण करने वाला और मदरसे की रूह के खिलाफ है। मोहतरम चेयरमैन साहब, आपसे दरखास्त है कि इस कैलेंडर, इसकी छुट्टियां और इसकी क्लासेस की तरतीब पर नजरसानी करने के लिए बोर्ड की मीटिंग बुलाएं, ताकि हमारे दीनी मदारिस को इनकी मंशा के मुताबिक टाइम टेबल दिया जा सके। मदरसा बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष अब्दुल कयूम अंसारी ने इस मामले की नालिश बिहार के मुख्यमंत्री से कर दी है। उन्होंने अपनी चिट्ठी में लिखा है कि बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड के अध्यक्ष और सचिव के जरिए जो तालीमी कैलेंडर जारी किया गया है, उसमें भारत के संविधान की दफा उनतीस, तीस और बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी का उल्लंघन किया गया है। पूर्व अध्यक्ष अब्दुल कयूम अंसारी मुख्यमंत्री से शिकायत करते हुए आगे लिखते हैं कि मदरसा बोर्ड के अध्यक्ष सलीम परवेज और सचिव अब्दुल सलाम अंसारी को मदरसा एजुकेशन बोर्ड के उन्नीस सौ इक्यासी एक्ट और भारत के संविधान की दफा उनतीस तीस को पढ़कर इस तरह के फरमान जारी करवाने चाहिए थे। अररिया के जमीयतुल उलमाए हिंद ने इस एकेडमिक कैलेंडर को लेकर अध्यक्ष और सेक्रेटरी के खिलाफ अपनी नाराजगी जताई है और लिखा है कि 1 जनवरी 2024 को प्रकाशित किए गए शैक्षणिक कैलेंडर के कारण संबद्ध मदरसों के अधिकारी और विद्वान चिंता से पीड़ित हैं। कैलेंडर में निर्धारित कार्यक्रम राज्य के सरकारी स्कूलों के कार्यक्रम की एक नकल है, जबकि सैद्धांतिक रूप से मदरसे किसी भी तरीके से संबद्ध सरकारी स्कूल नहीं है। ये अल्पसंख्यक संस्थाएं हैं। भारत के संविधान के प्रावधान 28, 29, 30 ने इन्हें ये शक्तियां प्रदान की हैं। मदरसा बोर्ड द्वारा जारी कैलेंडर के समय सारणी की सबसे बड़ी कमी ये है कि इस कैलेंडर से मदरसों की धार्मिक भावना, दीनी रूह और अकलियती किरदार कमजोर हो रहा है। इस कैलेंडर में जोहर और असर की नमाजों का कोई समय नहीं दिया गया है। अगर शिक्षक घंटी के दरमियान नमाज अदा करेंगे तो उन्हें हर हाल में क्लास छोड़ना पड़ेगा और छात्र क्लास में बैठे रहेंगे। ये तो वैसा ही है जैसे जिन मदरसों में नमाज पढ़ाना सिखाया जाएगा वही छात्रों को नमाज छोड़ने की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। इस अखबार में छपी इस खबर के मुताबिक सलीम परवेज साहब ने इन तमाम बातों पर प्रतिक्रिया के रूप में दो टूक बात कह दी है। क्या कहा है? कहा है कि मदरसा बोर्ड शिक्षा विभाग के गाइडलाइन के मुताबिक चलता है। उसके तहत मदरसा का जो रूटीन बनाया गया है वो सीबीएसई और बिहार बोर्ड के ठीक बराबर है। मदरसा के बच्चों को भी इस बात का हक हासिल है कि वे भी सीबीएसई और बिहार बोर्ड के बच्चों के बराबर हो और वे भी बड़े होकर अफसर बने।